नमस्कार दोस्तों, आज मैं पीताम्बरी बर्तिया आप सभी के साथ हमारे भारत देश के गणतंत्र दिवस के शुभ अवसर पर गणतंत्र दिवस के संपूर्ण जानकारी एवं गणतंत्र दिवस के इतिहास पर चर्चा करने जा रही हूँ। शुरू करने से पहले आप सभी दोस्तों से निवेदन है कि कृपया अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब करें, लाइक करें और अपने दोस्तों के साथ महत्वपूर्ण जानकारी को शेयर करें। तो चलिए शुरू करते हैं। RPBLIC DAY गणतंत्र दिवस सन 1947 और भारत देश को अंग्रेजों की गुलामी से आज़ादी मिली थी और भारत की आज़ादी के लगभग 894 आठ सौ चौरानवे दिन बाद ये 26 JANUARY 1950 को भारत सरकार अधिनियम एक्ट 1935 को हटाकर भारत का संविधान लागू किया गया था। इस दिनांक को इसलिए चुना गया था क्योंकि 1930 में इसी दिन भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस आईएनसी ने भारत को पूर्ण स्वराज घोषित किया था। गणतंत्र दिवस RPBLIC DAY भारत के तीन राष्ट्रीय अवकाशों में से एक है। गणतंत्र दिवस भारत का एक राष्ट्रीय पर्व है जो कि प्रतिवर्ष 26 JANUARY को मनाया जाता है। प्रत्येक वर्ष इस दिन राष्ट्रीय अवकाश होता है। विद्यालयों, कॉलेज व प्राचीन स्थल राजपथ पर परेड एवं सांस्कृतिक कार्यक्रम आदि किए जाते हैं। भारत में गणतंत्र दिवस 26 JANUARY को जगह-जगह समारोह होते हैं। भारत के राष्ट्रपति द्वारा भारतीय राष्ट्रध्वज को फहराया जाता है और फिर सतर्क खड़े होकर भारत का राष्ट्रगान किया जाता है। इस दिवस को भारत की राजधानी दिल्ली में शुरू से मनाया जाता है। हर साल इंडिया गेट से राष्ट्रपति भवन तक राजपथ पर राजधानी नई दिल्ली में से एक भव्य परेड आयोजित किया जाता है, जिसमें भारतीय सेना के विभिन्न रेजिमेंट, वायुसेना, नौसेना आदि सभी भाग लेते हैं। इस परेड में भारत के सभी हिस्सों से राष्ट्रीय कैडेट कोर व विभिन्न विद्यालयों से बच्चे आते हैं। परेड में विभिन्न राज्यों की प्रदर्शनी भी होती है। प्रदर्शनी में हर राज्य के लोगों की विशेषता, उनके लोकगीत और कला का दृश्य चित्र प्रस्तुत किया जाता है। हर प्रदर्शनी भारत की विविधता और सांस्कृतिक समृद्धि प्रदर्शित करती है। गणतंत्र दिवस के दिन वीर चक्र, महावीर चक्र, परमवीर चक्र, कीर्ति चक्र और अशोक चक्र जैसे तमाम अवार्ड दिए जाते हैं। अंग्रेजों की गुलामी से भारत को सन 1947 में स्वतंत्रता मिली और लगभग दो साल 11 महीने और 18 दिन बाद 26 JANUARY 1950 को भारत का संविधान लागू किया गया। जिस समय भारत का संविधान लागू किया गया उस समय भारत के प्रथम राष्ट्रपति डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद ने इरविन स्टेडियम जाकर 21 तोपों की सलामी के बाद भारतीय राष्ट्रीय ध्वज को फहराकर भारतीय गणतंत्र के ऐतिहासिक जन्म की घोषणा की थी।
और तब से आज तक हर वर्ष समूचे राष्ट्र में गणतंत्र दिवस गर्व और हर्षोल्लास के साथ मनाया जाता है। भारत के राष्ट्रीय ध्वज को पिंगली वेंकैया ने डिज़ाइन किया था और इसे आज़ादी के कुछ ही दिन पहले 22 जुलाई उन्नीस को अपनाया गया था। गणतंत्र दिवस परेड के मुख्य अतिथि भारत में अब तक बहुत अतिथि गणतंत्र दिवस की परेड पर आए हैं, जिनमें से मुख्य हैं वर्ष 2018 में आसियान राज्यों के प्रमुख 10 मेहमान इस दिवस पर अतिथि सुल्तान हसनल बोलकिया, ब्रुनेई प्रधानमंत्री हुन सेन कंबोडिया, राष्ट्रपति जोको विडोडो इंडोनेशिया, प्रधानमंत्री थोंगलोउन सिसोलॉस लाओस, प्रधानमंत्री नजीब रजाक मलेशिया, राज्य काउंसलर आंग सान सू की म्यांमार, राष्ट्रपति रोड्रिगो दुर्तेते फिलीपींस, प्रधानमंत्री श्री ली हसियन लूंग सिंगापुर, प्रधानमंत्री प्रयाग चान ओचा थाईलैंड, प्रधानमंत्री गुयेन जूंग फुक वियतनाम रहे थे। वर्ष 2019 में साउथ अफ्रीका के राष्ट्रपति सिरिल रामाफोसा व इकहत्तरवें भारतीय गणतंत्र दिवस के मुख्य अतिथि जायर बोल्सनारो हैं। अबू धाबी के crown prince Sheikh Mohammed bin Zayed Al Nahyan 2017 में अतिथि के रूप में गणतंत्र दिवस की परेड में आए थे और साल 2016 फ्रांस के राष्ट्रपति फ्रांसवा ओलांद 2015 में यूएसए राष्ट्रपति बराक ओबामा 2014 में जापान के प्रधानमंत्री शिंजो आवे आदि। लेकिन गणतंत्र दिवस की प्रथम परेड में यानी 1950 इंडोनेशिया के राष्ट्रपति सुकर्णो प्रथम अतिथि थे। तो दोस्तों, अगर आज की जानकारी आपको पसंद आई हो तो प्लीज़ इस वीडियो को लाइक कीजिएगा, अपने दोस्तों के साथ शेयर कीजिएगा और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलिएगा। Thanks for watching this video. Your support is our power. फिर मिलते हैं ऐसे ही एक नई महत्वपूर्ण जानकारी के साथ। तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत। धन्यवाद। Thank you.